Hello friends, welcome back to our channel plants lover. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छी तरह से होंगे फ्रेंड्स। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं हाइब्रिड प्लांट के बारे में। हाइब्रिड हिबिस्कस का प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ और मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को साथ ही साथ कि उसमें कितनी सारी बर्ड्स आई हुई हैं। ये एक सिंगल प्लांट है जिसको प्रूनिंग करके हम लोगों ने इतने अच्छी तरह से बना लिया है। इसमें कई ब्रांचेज आ चुकी हैं और ये हमारा कम से कम दो साल पुराना प्लांट है, देख लीजिए आप लोग। और इसमें अच्छी तरह से बर्ड्स आ चुकी हैं, जैसे कि मैं दिखा चुकी हूँ आप लोगों को, काफ़ी बर्ड्स आई हुई, कम से कम दस से पंद्रह बर्ड्स इस वक्त आई हुई हैं। तो किस तरह से इसकी केयर करें इसके बारे में हम लोग बात करेंगे आज। और सबसे पहले बात करेंगे हम लोग वाटरिंग के बारे में। तो इस प्लांट में वाटरिंग जो है काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। जब वो खिलना शुरू करती हैं हिबिस्कस के प्लांट तो उनको पानी जो है ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है पानी की। मगर गर्मी में इन्हें रोज़ पानी दिया जाता है, मगर ठंड में तभी इन्हें पानी दीजिए जब इनकी मिट्टी सूख जाए। यानी कि अप पानी देने से पहले एक इंच तक अपनी उंगली को इनकी मिट्टी में डालकर देखिए, अगर वो सूखी हो तो ही इसको पानी दीजिए, क्योंकि ज़्यादा पानी से इसकी जो है रूट्स ख़राब हो जाएंगी और इसकी बर्ड्स जो हैं वो येलो होकर गिरने लगेंगी। दूसरी बात करेंगे हम लोग सनलाइट की। तो ठंड में इसे जो है फुल सनलाइट में रखिए और काफ़ी अच्छी तरह से ये ब्लूमिंग करता रहेगा। और जब ज़्यादा ठंड पड़ने लगती है, यानी कि जैसे कि काफ़ी ज़्यादा कोहरा हो जाता है, काफ़ी ठंड होने लगती है, तो इसमें फ्लावरिंग अपने आप ऑटोमेटिकली बंद हो जाती है। तो जब इसमें फ्लावरिंग बंद हो जाए, बर्ड्स आना बंद हो जाए, तो इसको Fertilizer देना बंद कर दीजिए। इनके रेस्टिंग पीरियड होता है वो, अगर आप रेस्टिंग पीरियड में इनके साथ छेड़छाड़ करेंगे, इनको ज़बरदस्ती Fertilizer देकर या फिर इनकी प्रूनिंग करेंगे, तो इसकी फ्लावरिंग करवाने की कोशिश करेंगे, तो आपका पेड़ ख़राब होने के चांसेस कम ज़्यादा हो जाती है और स्प्रिंग में इसकी ब्लूमिंग होने के चांसेस बहुत कम हो जाती है। इसलिए रेस्टिंग पीरियड पर इनके साथ कोई भी छेड़छाड़ ना करें। जैसे ही इनको वैसे उठाकर पीछे की तरफ रख दें और इनकी मिट्टी सूखने पर इनको पानी देते रहें। पर अभी ये अच्छी तरह से फ्लावरिंग कर रहा है तो इसलिए इसको Fertilizer देते रहें। मैं मस्टर्ड केक का Fertilizer देती हूँ। Chemical fertiliser hybridhibiscus plant को थोड़ा कम पसंद होता है, इसलिए आप Homemade Fertilizer इनको दे सकते हैं। और Homemade Fertilizer कैसे बनाना है ये मैं आपके साथ पहले ही शेयर कर चुकी हूँ, आप उसको मेरी दी हुई डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाकर देख सकते हैं वीडियो को। और डेड हेड बहुत ज़रूरी होता है हिबिस्कस के लिए और दूसरे फ्लावरिंग प्लांट्स के लिए भी। तो जो फ्लावर खिल जाएं उनको तोड़ना ना भूलें। अगर आप उनको उनके स्टेम पर लगे रहने देंगे तो वो इसकी एनर्जी कंज्यूम करता रहेगा और कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए जो ड्रेनेज होगा वो उसको काफ़ी अच्छा रखना है, पानी नहीं टिकना चाहिए पॉट में। इसकी सॉइल काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। वैसे तो अगर आप इसका ड्रेनेज अच्छा रखेंगे तो फिर आप किसी भी तरह की सॉइल में इसे गार्डन सॉइल में भी लगा देंगे तो हिबिस्कस चल जाता है। मगर आपको अगर पॉट में लगा रहे हैं तो इसकी थोड़ी सी मिट्टी अच्छी बनाएं, इसमें वर्मी कंपोस्ट मिला लें और काऊ डंग कंपोस्ट मिला लें और गार्डन सॉइल मिला लें और रिवर सैंड मिला लें। तो फ्रेंड्स, इन सबको मिला लें और नीम की खली भी मिला लें। इससे आपकी जो रूट्स हैं वो जो है फंगल डिसीज़ से बची रहेंगी। और प्रूनिंग करना जो है हिबिस्कस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो कि अर्ली विंटर में किया जाता है। जब लेट विंटर हो जाता है, यानी कि बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने लगती है, तब अगर आप प्लांट की प्रूनिंग करेंगे तो आपके प्लांट की जो ग्रोथ होगी वो काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाएगी और स्लो होने के साथ साथ इसकी चांसेस इसकी डेथ की भी होती है। इसलिए लेट विंटर में प्रूनिंग ना करें। अर्ली विंटर में आप चाहें तो प्रूनिंग कर सकते हैं या फिर स्प्रिंग के सीज़न में आप इसकी प्रूनिंग कर सकते हैं। हम अपने hybridhibiscus को काफ़ी अच्छी तरह से कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। तो कटिंग से ग्रो करने के लिए आपको इसकी स्टेम चाहिए होगी, जो कि कम से कम आपको पाँच इंच लंबी रखनी होगी। पाँच इंच लंबी स्टेम को आप किसी भी मॉइस्ट सॉइल में लगा दीजिए। फिंगर से डिप कर, जो है होल करिए उसमें और कम से कम दो इंच उसको मिट्टी में दबा दीजिए। और जब उसमें रूट्स आने आए, यानी कि उसको आने में पंद्रह से बीस दिन लगेगा। रूट्स जब उसमें शुरू हो जाए आप उसे एक महीने के लिए भी छोड़ सकते हैं। तो उसे थोड़े बड़े पॉट में शिफ्ट करने लगें और जैसे जैसे प्लांट बड़ा होता जाए उसका पॉट साइज़ बड़ा करते जाएं। एक बार की बड़े पॉट में लगा देंगे तो उससे आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत ज़्यादा स्लो हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, उसे छोटे से बड़े पॉट में ले जाएँ और इनको मेलीबग, स्पाइडरमाइट्स और वाइट फ्लाइज से बचाने के लिए क्या करें, कॉमन डिसीज़ होती है इनमें, तो इनको बचाने के लिए इनसे आप इसको जो है आप स्पेशली विंटर में इनके पत्तियों पर, स्टेम पर जो है पानी ना डालें, इनको डायरेक्ट बेस पर पानी दें। इससे ये चांसेस जो होती हैं डिसीज़ की कम हो जाती हैं। और दूसरा, आप इन पर जो है हफ्ते पंद्रह दिन पर या फिर महीने भर में आप इस पर नीम ऑयल का छिड़काव करते रहें। इसको उससे जो है आप जो है लोकल मार्केट से आसानी से अवेलेबल है ये। तो बस आज के लिए इतना ही।